नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी Glows पर। दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि हमारे विश्व के अंदर कुल सात कॉन्टिनेंट है, सात महाद्वीप है। उनमें से सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है, उसके बाद में अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका और पाँचवें नंबर पर आता है अंटार्कटिका, उसके बाद में यूरोप और फिर ऑस्ट्रेलिया। अंटार्कटिका के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। अंटार्कटिका के अंदर धीरे धीरे ग्रीनरी बढ़ रही है, लेकिन ग्रीनरी बढ़ने के साथ साथ में ही वहाँ पर ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं। तो क्या हमको यह सोचकर एक सुखद अनुभव लेना चाहिए कि वहाँ पर ग्रीनरी बढ़ रही है, या फिर दूसरी तरफ़ हमको यह दुखद अनुभव लेना चाहिए कि ग्लेशियर जो है धीरे धीरे पिघल रहे हैं और सी लेवल उससे इंक्रीज हो रहा है। रिसेंटली कुछ न्यूज़पेपर्स ने इस चीज़ को कवर किया है कि अंटार्कटिका के अंदर ग्रीन जो एरिया है वो ड्रामेटिकली बढ़ रहा है, कुछ ज़्यादा ही तेज गति से बढ़ रहा है और वो इतनी तेज गति से बढ़ रहा है कि उसके अंदर 30 परसेंट हम लोगों को इंक्रीज जो है वो देखने को मिल रहा है। धीरे धीरे ये पूरा एरिया ट्रांसफॉर्म हो रहा है। कारण क्या है, रीजन क्या है, वो हम लोग जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ तस्वीरें आप लोग देखिए। ये तस्वीरें हैं अंटार्कटिका की जो कुछ बयां कर रही हैं आज। अंटार्कटिका को हम लोग जानते हैं कि वहाँ पर जाना बड़ा मुश्किल है। अगर कोई व्यक्ति जाता है तो ये मान के चलिए कि लगभग महीने भर पहले वापस नहीं आ सकता है, क्योंकि वहाँ पर कुछ हालात ही ऐसे हैं, बर्फ़ जमी रहती है। एक बार शिप वहाँ पर जाता है तो उसको वापस निकलने के अंदर बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लेकिन अब वो नजारे जो है वो पुराने हो चुके हैं, वहाँ पर धीरे धीरे ग्रीनरीज देखने को मिल रही है और जो बर्फ़ जमी हुई थी वो बर्फ़ धीरे धीरे पिघल रही है। कुछ और तस्वीरें देखिए आप लोग, वहाँ पर कुछ वेजिटेशन जो है वो भी आप लोग को देखने को मिल रहा है। ये जो ग्रास आप लोग देख रहे हैं इसको कहते हैं मॉस। ये जो मॉस नामक घास है ये धीरे धीरे बढ़ रही है और वहाँ पर ग्रीनरी जो है वो भी बढ़ रही है। पानी देखिए आप, पहले वहाँ पर पानी नहीं था, मतलब पूरा का पूरा ग्लेशियर से ढका हुआ था और वहाँ पर पानी का नामो निशान नहीं था। लेकिन फिर भी आप लोग जानकर ताजुब होंगे, पूरे पृथ्वी के ऊपर जितना भी फ्रेश वाटर पाया जाता है उसमें से 70 परसेंट, सेवेंटी परसेंट अंटार्कटिका के अंदर ही स्थित है। अगर आज वो ग्लेशियर्स पिघलते हैं तो उनके पिघलने के कारण वो जो पानी है वो पूरे विश्व के अंदर एक सी लेवल को इंक्रीज कर सकता है। और आप लोगों को सोचकर यह भी ताजुब होगा कि वो सी लेवल जो है वो लगभग 200 मीटर के आसपास इंक्रीज हो सकता है। तो वह क्या वाकई में अंटार्कटिका आज हमारे लिए इतना महत्व रखता है? अंटार्कटिका के अंदर बहुत सारी ग्रीनरी जो है वो आज हम लोगों को देखने को मिल रही है। हमने हमेशा अपने ग्लोब को देखा है, लेकिन ग्लोब के अंदर कभी भी अंटार्कटिका को आइडेंटिफाई नहीं किया है। हम लोग North America, South America, Africa, Europe, Australia, Asia, इन सबको रिकॉग्नाइज करते हैं। लेकिन जैसे ही हम लोग ग्लोब को थोड़ा सा पलटते हैं, नीचे की तरफ़ देख, देखते हैं, तो हम लोगों को अंटार्कटिका दिखाई देता है। और अंटार्कटिका पूरे विश्व के अंदर in terms of continent area वो पाँचवें नंबर पर लाई करता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स तो इस बात में कंफ्यूज होते हैं और आंसर को गलत कर देते हैं कि आखिरकार पाँचवें नंबर का जो कॉन्टिनेंट है वो कौन सा है? ठीक है, तो आप लोग याद रखना अंटार्कटिका जो है वो पाँचवें नंबर का कॉन्टिनेंट है। इस मैप को आप लोग देखिए, इस मैप के अंदर आप लोगों को एक लाइन जो है वो नजर आ रही होगी। इस लाइन को हम लोग कहते हैं trans Antarctic mountain. Trans Antarctic mountain जो है वो अंटार्कटिका को दो पार्ट में डिवाइड करता है, एक तो है ईस्ट अंटार्कटिका और दूसरा है वेस्ट अंटार्कटिका। तो दो पार्ट के अंदर हम लोग देख सकते हैं ईस्ट एंड वेस्ट। यहाँ पर आप लोग रॉस सी भी देख सकते हैं, रॉस सी है, रॉस आइस शेल्फ है, मतलब ग्लेशियर है, बहुत बड़ा ग्लेशियर है यहाँ पर। तो Antarctica is divided into West Antarctica and East Antarctica by the trans Antarctic mountains which stretch from Victoria Land to the Ross Sea. तो विक्टोरिया लैंड से लेकर रॉस सी तक पूरा का पूरा ये जो ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन है, माउंटेन है, ये स्थित है। आप पूरे कॉन्टिनेंट को अगर देखेंगे तो एशिया नंबर वन पर आता है, अफ्रीका दो पर आता है, नॉर्थ अमेरिका तीन पर आता है, साउथ अमेरिका चार पर आता है और फिर अंटार्कटिका, जिसको अक्सर हम लोग भूल जाया करते हैं उस तरीके से, जैसे कई बार आप लोगों ने देखा होगा कोई खाने वगैरह का प्रोग्राम होता है और एक इंपॉर्टेंट गेस्ट को हम लोग भूल जाते हैं। वैसे अंटार्कटिका के साथ में अंटार्कटिका पाँचवें नंबर पर है, सिक्स नंबर पर है यूरोप और सेवन नंबर पर है ऑस्ट्रेलिया। तो आज हम लोग बात कर रहे हैं अंटार्कटिका के बारे में, लेकिन उससे पहले आप लोग हमारे हंड्रेड डेज के चैलेंज को जरूर ज्वाइन कीजिए। देखिए, मैंने हमेशा आप लोग को यह कहा है कि अगर आप अपनी जिंदगी के अंदर फोकस और कंसंट्रेशन को इंप्रूव करना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि आपके ब्रेन के अंदर इंफॉर्मेशन रजिस्टर हो और वापस से रिटेन और रिकॉल हो सके, तो आपको डिस्ट्रैक्शन को दूर करने की जरूरत है। जब तक डिस्ट्रैक्शन दूर नहीं होगा तब तक आपकी मेमोरी के अंदर इंफॉर्मेशन रजिस्टर नहीं हो पाएगी। इसीलिए उस डिस्ट्रैक्शन को दूर निकालने के लिए हमारा हंड्रेड डेज का चैलेंज है, जिसमें सौ दिनों तक आपको एडवांस लेवल की टेक्निक्स बताई जाएँगी। चैलेंज कूपन कोड यूज करके आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोग चाहें तो 175 डेज का हार्ड चैलेंज, 100 दिन तो हम लोग करवा ही रहे हैं, उसके बाद में 75 आप अपनी तरफ से भी कंप्लीट कर सकते हैं। जीकेजीएस का बैच चल रहा है, इंडियन ज्योग्राफी अभी हम लोग कर रहे हैं, जिसमें आप लोगों को टेन थाउजेंड एमसीक्यू सॉल्व करवाए जा रहे हैं। टेलीग्राम पर क्विज भी इसके लिए हम लोग कंडक्ट करवाते हैं, तो आप लोग डेली लाइव क्लास के अंदर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। चलिए बात करते हैं अंटार्कटिका की। अंटार्कटिका पूरे विश्व के अंदर फिफ्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है। अगर यूरोप से हम लोग कंपेयर करें तो यूरोप से 40 प्रतिशत, फोर्टी परसेंट, मतलब ये मान सकते हैं कि डेढ़ गुना जो है वो बड़ा है अंटार्कटिका। इसका कुल एरिया जो है वो है 14 करोड़ किलोमीटर। देखिए बहुत बड़ा एरिया रखता है अंटार्कटिका। इसके साथ में ही यहाँ पर अंटार्कटिका आइस शीट है और अगर मान के चलें इसकी जो आइस है, मतलब ग्लेशियर जो है, जो नीचे बर्फ जमी हुई है, इसकी थिकनेस 1.9 किलोमीटर, लगभग 2 किलोमीटर तक तो बर्फ जो है उसका पूरा का पूरा एक जमाव जो है यहाँ पर है। About 70 percent of world fresh water, पूरे विश्व का 70% फ्रेश वाटर जो कि जमा हुआ है अंटार्कटिका के अंदर वहाँ पर स्थित है। कल को अगर ये पिघलता है, मेल्ट होता है, तो इससे सी लेवल इंक्रीज हो सकता है और सी लेवल के अंदर इंक्रीज लगभग हम लोग देख सकते हैं कि 60 मीटर के आसपास सी लेवल इंक्रीज हो सकता है। टेम्परेचर देखें तो माइनस एटी डिग्री सेल्सियस तक यहाँ पर टेम्परेचर पहुँच जाता है।
मतलब यहाँ पर वेदर कंडीशन जो है वो बड़ी ही खराब होती है। Antarctica is govern by the thirty country, तीस कंट्रियाँ यहाँ पर अभी गवर्न कर रही हैं। गवर्न का मीन्स है कि यहाँ पर उनके रिसर्च सेंटर हैं, यहाँ पर वो अपनी एयरफोर्स के लिए कई बार एक्सपेरिमेंट करते हैं, यहाँ पर रिसर्च करते हैं। लेकिन रिसेंटली लगभग 1959 के अंदर यहाँ पर एक ट्रीटी साइन हुई थी, अंटार्कटिक ट्रीटी सिस्टम, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कोई भी मिलिट्री एक्टिविटी नहीं हो सकती है, माइनिंग यहाँ पर नहीं हो सकती है, न्यूक्लियर एक्सप्लोजन यहाँ पर नहीं हो सकता है और न्यूक्लियर वेस्ट डिस्पोजल के तौर पर भी इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से प्रोहिबिटेड है। लेकिन फिर भी आज आखिरकार वहाँ की बर्फ, ग्लेशियर्स क्यों पिघल रही हैं वो हम लोग जानेंगे। विंसन मैसिफ, देखिए विंसन मैसिफ जो है वो हाईएस्ट पीक है जो कि स्थित है एल्सवर्थ माउंटेन की। तो एल्सवर्थ माउंटेन कहाँ पर है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, वो है अंटार्कटिका के अंदर और इसकी हाईएस्ट पीक है विंसन मैसिफ। मैसिफ इसकी जो हाइट है वो है 4892 मीटर, लगभग 5000 मीटर जो है इसकी हाइट है। माउंट इरेबस जो कि रॉस आइलैंड के अंदर स्थित है वो वर्ल्ड का सदर्न मोस्ट, मतलब दक्षिण के अंदर स्थित, सबसे दक्षिण में स्थित एक्टिव वॉल्केनो का एक एग्जाम्पल है, जिसमें एक दिन के अंदर लगभग 10 बार वॉल्केनो इरप्शन होता है, मतलब जबरदस्त है। नाम याद रखना आप लोग, इसका नाम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सदर्न मोस्ट के अंदर स्थित है, रॉस आइलैंड के अंदर माउंट इरेबस इसका नाम है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताइएगा कि भारत के अंदर एकमात्र, केवल एकमात्र है जो कि एक्टिव वॉल्केनो है, उसका नाम क्या है और कहाँ पर स्थित है, ये मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अंटार्कटिका के अंदर पेंगुइन्स मिलते हैं, ये जीव है जो कि वहाँ पर सर्वाइव कर सकते हैं। ये जो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं यह है ऑरेंज, ऑरेंज कलर की लाइकेन। लाइकेन बेसिकली क्या होती है कि पेड़ों के ऊपर लगती है, जहाँ पर ग्रीनरी होती है वहाँ पर लगती है, जो अल्टीमेट वेदर कंडीशंस होती है वहाँ पर हम लोग को देखने को मिलती है और धीरे-धीरे वहाँ पर ग्रीनरी जो है वो अब बढ़ रही है। भारत का एक रिसर्च सेंटर भारती के नाम से वहाँ पर ऑलरेडी जो है सिचुएटेड है, जहाँ पर इंडिया की तरफ से रिसर्च कई बार की जाती है वेदर कंडीशंस को लेकर कि आखिरकार चल क्या रहा है, कैसे ग्लोबल वार्मिंग जो है वो बढ़ रही है, ओजोन डिप्लीशन जो है वो आखिरकार कहाँ तक पहुँच चुका है, क्योंकि अंटार्कटिका के अंदर ऑलरेडी आप लोगों ने देखा होगा कि कई बार यह भी रिपोर्ट सामने आई है कि ओजोन डिप्लीशन सबसे ज्यादा अंटार्कटिका के अंदर हो रहा है, ऐसा भी कई बार हम लोगों ने देखा है। चलिए बात करते हैं कि आखिरकार अभी रिसेंटली न्यूज क्या है। आप लोग जब देखेंगे कि इस मैप को कि किनारे के ऊपर, किनारे के ऊपर हल्का हल्का आप लोगों को ब्राउनिश जो है वो नजर आएगा। ये ब्राउनिश बेसिकली क्या है, ये ब्राउनिश है वहाँ की ग्रीनरी, और ग्रीनरी जो कि पहले लगभग एक किलोमीटर के एरिया के अंदर थी, धीरे धीरे वो 12 किलोमीटर के एरिया के अंदर बढ़ रही है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि पहले से 10 गुना या 12 गुना, 12 गुना जो है वो वहाँ से बढ़ रही है। तो बिटवीन 1986 एंड 2021, 1986 से लेकर 2021 के बीच में हाल ही के अंदर एक रिसर्च किया गया और यह बताया गया कि अंटार्कटिक जो पेनिनसुलर है वहाँ पर जो कि बर्फ पाई जाती थी लगभग एक स्क्वायर किलोमीटर के अंदर, वो अब लग अब जो है वो 12 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर जो है इंक्रीज हो चुकी है। टेन फोल्ड्स हम लोग इसको कह सकते हैं। लेकिन आखिरकार ये हो क्यों रहा है? क्लाइमेट चेंज के कारण।
The recent acceleration, लगभग रिसेंटली 2016 से लेकर 2021 तक एक और वहाँ पर स्टडी की गई जिसके अंदर यह पाया गया कि धीरे धीरे वहाँ पर वेजिटेशन बढ़ रहा है और ग्लेशियर जो है उनकी जो संख्या है या फिर क्वांटिटी जो है वो क्या हो रही है, कम हो रही है, इससे सी लेवल इंक्रीज हो सकता है। पहला कारण क्या है? ग्लोबल वार्मिंग। इसीलिए हमको आज ये सोचकर दुखी होना चाहिए कि वहाँ पर ग्रीनरी बढ़ रही है और ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, क्योंकि ये इंसानों के द्वारा ही दिया गया एक क्या है, ये कह सकते हैं कि हम लोग दुष्परिणाम है। जो हम लोग सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन काम में लेते हैं, उस क्लोरोफ्लोरोकार्बन के अंदर जो क्लोरीन है वो बेसिकली क्या करती है, ओजोन के तीन अणुओं के साथ में जाकर मिलती है। हमारी अर्थ के ऊपर एक ओजोन की लेयर है, उस ओजोन की लेयर के अंदर O3 एक कंपोजिशन पाया जाता है। जैसे ही हम लोग सीएफसी का यूज करते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन का, तो एक क्लोरीन जो है वो जाकर क्या करता है, इस O3 को तोड़ देता है, और जब ये टूट जाता है तो इसी को हम लोग कहते हैं कि वो O3 की ओजोन की जो लेयर है वो वहाँ से खत्म हो रही है, और ओजोन डिप्लीशन इसी को कहा जाता है। और धीरे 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 क्या हो रहा है कि सन की जो लाइट है वो वहाँ पर अंटार्कटिका के अंदर पहुँच रही है, और जिसके कारण वहाँ पर गर्मी, हीट जो है वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, और इसी को हम लोग क्या कह रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग हम लोग कह रहे हैं। ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं लेकिन वहाँ पर ग्रीनरी जो है वो बढ़ रही है। मोज एक घास है, एक ग्रास हम लोग कह सकते हैं, वो धीरे धीरे वहाँ पर बढ़ रही है, और ये हमारे लिए बड़ा चिंता का विषय है। आप लोगों ने कई बार ये भी पढ़ा होगा कि ओजोन डिप्लीशन सबसे ज्यादा जो हो रहा है अंटार्कटिका के अंदर हो रहा है, क्योंकि सबसे ज्यादा रिसर्च वहाँ पर हो रहे हैं। जितने भी फाइटर जेट्स हैं उनका एक्सपेरिमेंट ले जाकर कहाँ पर करते हैं, अंटार्कटिका के अंदर करते हैं, क्योंकि वहाँ पर कोई भी ह्यूमन डेवलपमेंट नहीं है, कोई भी नुकसान नहीं हो सकता है। लेकिन आज वही जो है वो हमारे लिए चिंता का विषय बन चुका है, क्योंकि the depletion is caused by the emission of chlorofluorocarbon and halons in the atmosphere which cause ozone to break down into the other gases. तो ओजोन जो है वो धीरे धीरे डिप्लीट यानी कि वो वहाँ से हटती जाती है, पतली होती जाती है, और उसको ही हम लोग ओजोन छिद्र जो है वो कहते हैं। तो आज हमारे लिए वाकई में एक चिंता का विषय है कि वहाँ पर ग्रीनरी धीरे धीरे बढ़ रही है और ग्लेशियर जो है वो धीरे धीरे पिघल रहे हैं। ठीक है, लेक्चर कैसा लगा मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप लोग हमारे 100 डेज के चैलेंज को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, बड़ा जबरदस्त है और बहुत मेहनत इसके अंदर लग रही है। आप लोग चाहें तो 175 डेज का चैलेंज एक साथ ले सकते हैं, जिसमें 100 डेज तो अभी लाइव हम लोग चल, लेके चल रहे हैं, और उसके बाद में 75 डेज आप लोग खुद कंप्लीट जो है वो कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग इसके ऊपर कोर्स क्रिएट कर चुके हैं। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।